नमस्कार, आज मैं फिर आपके समक्ष अपराध की एक और घटना लेकर उपस्थित हुआ हूं। ये भी उसी कालखंड की है जब अपराध अपने चरम पर था। पुलिस के पास संसाधन नहीं थे और जो मॉडर्न गैजेट्स हैं ये बिल्कुल आसपास भी कहीं नहीं थे। पुलिसिंग कितनी कठिन थी आपको मैं पिछले चार पांच एपिसोड्स में बता चुका हूं। बार बार ये रिक्वेस्ट हो रही थी कि हत्या के अतिरिक्त भी और कुछ जो crime की घटनाएं हैं वो भी, उनका भी जिक्र किया जाए। आज मैं हत्या से इतर ऐसी ही एक घटना का जिक्र करूंगा। उस ज़माने में bank डकैतियां बहुत पड़ती थीं। मैं उस ज़माने को जब रेफ़र कर रहा हूं तो ये पंचानवे से 2000 या 2005 तक की बात कर रहा हूं। 96 की कुछ घटनाओं का मैंने आपको आ, आ, आपके सामने उसका उल्लेख किया था। 16 मई 1996 को मेरठ जिले में बैंक ऑफ महाराष्ट्र में एक bank डकैती पड़ी। छिपी टैंक क्षेत्र के बैंक ऑफ महाराष्ट्र के कैशियर और गार्ड को गोली मारकर 5 लाख रुपए bank से लूट लिए गए। दूसरी घटना उसी दिन यानी 16 मई को हुई, पंजाब नेशनल bank पिपराइच शाखा, जनपद गोरखपुर। इसमें भी डकैतों ने bank के भीतर घुसकर करीब 8 लाख रुपए की bank डकैती की थी। आप अंदाज लगाएं कि 1996 में 8 लाख या 10 लाख की bank डकैती का क्या मतलब हुआ करता था। ये दो घटनाएं एक दिन में प्रदेश की दो बड़े जिलों में bank डकैती से संबंधित थी। तीसरी bank डकैती जिसका मैं आज जिक्र करना चाहता हूं वो लखनऊ के पड़ोसी जनपद sultanpur में हुई थी। <clears throat> तारीख थी 13 सितंबर 1996। Bank था bank of Baroda. Lucknow sultanpur main road पर जगदीशपुर में जो बड़ा भारी इंडस्ट्रियल स्टेट है, इंडस्ट्रियल एरिया है, जहां पर चूंकि ये sultanpur, अमेठी, रायबरेली का ये क्षेत्र पड़ता है, वहां पर लंबे समय से जो राजनीतिक परिवार है उसने बहुत ढेर सारी बड़ी फैक्ट्रीज़ की स्थापना की थी, इसीलिए उसको इंडस्ट्रियल स्टेट कहते हैं। उसी इंडस्ट्रियल स्टेट में भेल फैक्ट्री के ठीक सामने बैंक ऑफ बड़ौदा की एक ब्रांच है, इंडस्ट्रियल एरिया की ब्रांच है, तो आप समझ सकते हैं वहाँ पर ट्रांजैक्शन कितना होता होगा।
तेरह सितंबर को दिन में लगभग दो बजकर बीस मिनट पर बैंक के कामकाज बंद होने का समय था। चैनल थोड़ी देर में बंद होने वाला था। तभी चार लोग सामान्य ग्राहक की तरह बैंक के भीतर दाखिल हुए। <clears throat> एक उनमें चैनल गेट पर ही खड़ा हो गया, दूसरा बैंक के जो शाखा प्रबंधक थे यानी ब्रांच मैनेजर थे उस ब्रांच के, श्री टी एन कुमार, वो अपने कक्ष में बैठे हुए थे। दूसरा सीधे उनके कक्ष में दाखिल हो गया। वहां पर बैंक प्रबंधक, बैंक शाखा प्रबंधक यानी ब्रांच मैनेजर श्री कुमार के अतिरिक्त तीन और कस्टमर बैठे हुए थे जो अपने किसी काम से, बैंकिंग के काम से अपनी समस्या का समाधान कराने आए थे। घुसते ही उसने अपने टेंट से रिवॉल्वर निकाल ली। तीनों लोगों को धमकाते हुए कहा कि जमीन पर, फर्श पर बैठ जाइए, सिर नीचे कर लीजिए। श्री टी एन कुमार इसके पहले कुछ समझ पाते, वो आदमी मेज से घूमकर ठीक उनके पास पहुंच गया। हाथ में रिवॉल्वर थी। उनकी कनपटी पे रिवॉल्वर लगा के कहा कि खजाने की चाबी कहाँ है। श्री कुमार खजाने से समझ नहीं पाए। फिर उनको अचानक ध्यान आया, क्योंकि वो इतना ये सब देख के इतना घबरा गए, तो उन्होंने कहा मैं समझा नहीं। उन्होंने कहा सब समझ जाओगे, जहां पैसा रखा जाता है वहां की चाबी कहाँ है। वो समझ गए कि ये शायद आ, आ, उसकी बात कर रहा है, स्ट्रांग रूम की। टी एन कुमार ने कहा कि स्ट्रांग रूम की चाबी मेरे पास नहीं है। अपनी रिवॉल्वर जो उनकी कनपटी पे उसने लगा रखी थी उसको थोड़ा और प्रेस किया। उसने कहा निकाल दो नहीं गोली मार दूंगा। घबराते हुए टी एन कुमार ने कहा कि आप चेक कर लें, मेरे पास उसकी चाबी नहीं है। उसने दोनों जेब में हाथ डाला जल्दी जल्दी और उनके सामने जो मेज में उनका ड्रायर था, ड्रायर को खींचा, उसमें कहीं चाबी नहीं थी। रिवॉल्वर को लहराते हुए या उससे इशारा करते हुए उसने कहा तुम भी अपनी मेज से, कुर्सी से उठ के बाहर आओ, जहां ये तीनों लोग बैठे हैं तुम भी फर्श पे बैठो, सिर नीचे रखना, जिस किसी ने सिर उठाया उसे गोली मार दूंगा। इसी बीच में जो लुटेरा चैनल गेट पर खड़ा हुआ था उसने गेट को बंद कर दिया। <clears throat> बीच में एक आध कस्टमर जो अगर आए तो उनको ये कह के वापस कर दिया कि बैंक बंद हो गया है। अगर फिर भी किसी ने कोई बहस की बात की कि साहब हमें चेकबुक लेनी है, हमें और सौ कमा सौ काम होते हैं पैसा निकालने के अलावा, तो चैनल खोल के उसको भीतर किया और जैसे ही वो भीतर आया उसको अपनी टेंट से निकली हुई रिवॉल्वर को लगाया और उससे कहा, खबरदार, सामने जो बैंक मैनेजर का चैम्बर है वहाँ तक बिना पीछे मुड़े हुए चले जाओ। वहीं से आवाज़ लगाई, सर एक मुर्गा और आ गया। ब्रांच मैनेजर के चैम्बर में जो लुटेरा था वो उसको वहीं पर बैठ जाने के लिए कहता है और कहता है कि सिर ऊपर मत करना। तीसरा लुटेरा, उसके बाद वो वहीं गेट पर खड़ा रहता है, आने वालों को बताता है, कोई जिद करता है तो भीतर करके बैंक मैनेजर के चैम्बर में भेज देता था। तीसरा लुटेरा वो करेंट कैश के काउंटर पर पहुंचा। कैशियर से कहा कि तुम सिर झुका के काउंटर के नीचे बैठो, मैं उधर आता हूं। पीछे आने का रास्ता उसने बताया, जो छोटे छोटे दरवाजे होते हैं अपने आप खुल जाते हैं, बंद हो जाते हैं, उनसे होके वो पीछे पहुंच गया। कैश काउंटर पर जो ड्रायर में जितना पैसा था उसने एक झोला निकालकर उसमें पैसा भरना शुरू किया। इसी बीच चौथा लुटेरा वो head cashier Shri VP Mittal के पास पहुंचा। इतनी देर में पूरे बैंक को पता लग गया कि डकैत घुस आए हैं। वीपी मित्तल भी बिल्कुल किंग कर्तव्य मूढ़ अपने कमरे पर, अपनी कुर्सी में, अपने चैम्बर में बैठे हुए थे। उनको भी वही गन पॉइंट पे लेके उसने कहा कि तुम्हारे मैनेजर ने बताया है कि खजाने की चाबी यानी स्ट्रांग रूम की चाबी तुम्हारे पास है, चुपचाप चलकर स्ट्रांग रूम खोल दो वरना गोली मार दूंगा। उन्होंने ड्रायर खोली, उसमें स्ट्रांग रूम की चाबी निकाली और सर झुका के स्ट्रांग रूम की तरफ चले गए। पीछे पीछे वो चौथा लुटेरा उनके कमर के पास रिवॉल्वर को लगाए हुए कहता रहा, चलते रहो। मित्तल साहब ने स्ट्रांग रूम का ताला खोला, भीतर दाखिल हुए और वहाँ पर अलग अलग जो डिनोमिनेशन के नोट्स जैसे रखे जाते हैं वैसे रखे हुए थे। लुटेरे ने अपने कंधे से एक बड़ा बैग उतारा और उनसे कहा कि इसमें भरो, पहले सौ की नोट भरो।
सौ की गड्डियों से वो पूरा भर गया जो उसका बैग था। बाकी और कोई साधन नहीं देखा। अगल बगल देखने पर एक और पुराना बैग वहां पर रखा हुआ मिल गया। उसको उठाकर लाया और मित्तल साहब से कहा कि इसमें भी बाकी डाल दो। पहले सौ की, फिर पचास की, उसके बाद बीस और दस की। दूसरा बैग भी उसका भर गया। उनको भी कहा कि जमीन पर नीचे देखते हुए बैठ जाओ, खबरदार पीछे मुड़कर मत देखना। स्ट्रांग रूम का जो ताला बंद किया गया था वो ताला चाबी उसने अपने कब्जे में कर ली। हेड कैशियर वीपी मित्तल को भीतर बंद करके बाहर से ताला बंद कर दिया। बाहर निकलकर करंट कैश काउंटर पे जो पैसा इकट्ठा कर रहा था लुटेरा, उसको इशारा किया। वो दोनों बाहर लॉबी की तरफ आ गए। हल्की सी सीटी बजाई। गेट पर जो खड़ा हुआ लुटेरा था उसको समझ में आ गया काम हो गया। लेकिन सीटी की आवाज़ शायद ब्रांच मैनेजर के कमरे में बैठे श्री टी एन कुमार को नहीं सुनाई पड़ी। श्री टी एन कुमार के कक्ष में जो लुटेरा था उसको नहीं सुनाई पड़ी। उन तीनों में से एक भाग के गया, हल्के से दरवाजे को पुश करके कहा, सर चलिए, काम हो गया। फिर वो चारों चैनल से बाहर आ गए और बाहर निकलते समय उन लोगों ने चैनल में ताला बंद कर दिया। जाते जाते वहां इस बीच में जो करंट कैश काउंटर से पैसा इकट्ठा कर रहा था उसने ये ध्यान दिया कि तीन चार ग्राहक अलग अलग जगहों पे दुब के पड़े हैं। दो उसमें कुर्सियों के नीचे थे, एक कहीं आड़ में ओट में बैठ गया था। उन तीनों को भी निकालकर ब्रांच मैनेजर के चैम्बर तक पहुंचा के अपने जो जिस लुटेरे को वो सर संबोधित कर रहे थे सब, उस लुटेरे के कब्जे में कर दिया। <clears throat> जाते समय उनके पास कुल तीन बैग थे। दो बैग वो जिसमें करेंसी चेस्ट या स्ट्रांग रूम, उसमें जो पैसे निकाले गए थे वो था, और तीसरा बैग जिसमें छोटे डिनोमिनेशन के और चवन्नी अठन्नी टाइप वो एक बैग भरा हुआ जो कैश काउंटर से इकट्ठा किया गया था। जाते जाते जोर से कह गए कि अगर किसी ने पीछा किया या हल्ला किया वापस लौट के गोली मार दूंगा। अभी हम लोग यहीं पर हैं, पुलिस हमारा कुछ नहीं कर सकती। जो जहां था वहीं दुबका रहा। करीब 20 मिनट बाद कोई ग्राहक आया जिसने चैनल के बाहर से ही आवाज़ लगाई कि भाई चैनल खोलिए, मुझे पासबुक अपडेट कराने के लिए बुलाया गया था।
जो ग्राहक फंसे थे और जो कर्मचारी थे उन्होंने झांक के देखा, जेन्युइन कस्टमर था जिसको वो लोग जानते थे। उनकी जान में जान आई कि लगता है वो सब चले गए, तभी ये गेट तक पहुंचा है। एक एक करके वो बाहर आए और उन्होंने कहा कि अगल बगल देखिए, बैंक में डकैती पड़ गई है, डकैत अभी अभी निकले हैं। उस कस्टमर को भी अंदाज लग गया कि बैंक लूट चुका है, डकैती डाली जा चुकी है। उसने फ़ौरन वहाँ हल्ला करके चार छः दस लोगों को इकट्ठा किया और वहाँ से 500 मीटर की दूरी पर इंडस्ट्रियल एरिया की चौकी थी, वहाँ भाग के ये लोग गए। वहाँ जो भी पुलिस वाले थे उनको साथ लेके आए, बाहर का ताला तोड़ा गया, भीतर गए, सबको माजरा समझ में आ गया कि बैंक डकैती पड़ चुकी है। <clears throat> एक घंटे के भीतर जिले के सारे बड़े अधिकारी वहाँ मौजूद मिले। वही फिंगरप्रिंट वालों के लिए डॉग स्क्वाड का मुझे आइडिया नहीं कि उस समय कोई डॉग स्क्वाड sultanpur में था भी कि नहीं था, क्योंकि sultanpur का जो डॉग स्क्वाड है वो संभवतः रेंज के हेडक्वार्टर फैज़ाबाद से आता होगा, जो सिस्टम उस समय था। अगर उसका फैज़ाबाद में डॉग स्क्वाड रहा होगा तो ज़रूर आया होगा, लेकिन उसके आने में दो घंटे तीन घंटे लग गए होंगे। हर ज़िले में डॉग स्क्वाड या डॉग के कैनल्स पहले नहीं हुआ करते थे। खैर, सब जगह हल्ला हुआ, वायरलेस पे तुरंत ताबड़तोड़ सूचनाएं दी गईं, सभी एग्जिट के रास्ते जो सड़कें हैं उनको बंद किया जाए, बैरियर लगाया जाए, चेकिंग की जाए, क्योंकि कोई ये भी बताने वाला नहीं था कि लूटने के बाद ये बैंक लुटेरे किस वाहन से गए हैं। केवल ग्राहकों ने और बैंक के अधिकारी कर्मचारियों ने जो हुलिया बताया और जो कपड़े बताए, उस रंग, उस रूप, उस हाइट और उस कपड़े वाले लोगों को तलाश करने के लिए कहा गया। घटना के आधे घंटे बाद लोगों को पता लगा कि डकैती हुई। दस मिनट बाद पुलिस आई। पुलिस ने कंट्रोल रूम को बताया, कंट्रोल रूम में सूचना की कि चेकिंग की जाए। पंद्रह बीस मिनट में चेकिंग करने वाले पुलिसकर्मी अपने पॉइंट पर पहुंचे होंगे, यानी कुल एक घंटे से ज़्यादा लग गया चेकिंग शुरू होने में। और एक घंटे का टाइम इतना पर्याप्त था कि लुटेरे अगर किसी वाहन से होंगे तो वो कम से कम दो जिला क्रॉस करके आगे निकल गए होंगे। इसलिए इस चेकिंग में न तो कुछ मिलना था और न कुछ मिला। एफआईआर हुई, विवेचना हुई और बहुत ज़्यादा दबाव पड़ा होगा तो दो चार चंगू मंगू टाइप के जुआरी पुलिस ने बंद कर दिए होंगे। किसी के पास पाँच हज़ार और किसी के पास दस हज़ार डकैती का माल बरामद करके और इसकी फाइल क्लोज कर दी गई होगी। जो उस समय ट्रेंड था, मैं उस ट्रेंड का, ट्रेंड की बात कर रहा हूँ। मेरे पास इस तरह का कोई डाटा नहीं है कि उस बैंक डकैती का हुआ क्या, लेकिन जो होता था वो मैं बता रहा हूँ। <clears throat> कि दो चार इस तरह बंद हुए होंगे, पाँच हज़ार एक के पास, दो हज़ार एक के पास, दस हज़ार एक के पास दिखा के, और उसके बाद फिर ये bank डकैती की ये फाइल पुलिस के रिकॉर्ड्स में विलोपित हो गई होगी। एक बात मैं यहाँ और कॉमन ट्रेंड आपको बताऊं कि जिस थाना क्षेत्र में कभी bank डकैती होती है, चूंकि bank डकैती को उस समय सबसे सनसनीखेज अपराध माना जाता था। Bank डकैती में एक दिक्कत और होती थी कि पब्लिक को, अगर वो ग्रामीण क्षेत्र की है तो पब्लिक को ये लगता था कि हमारा ही पैसा डकैत लूट के ले गए हैं, पता नहीं हमारा पैसा वापस होगा कि नहीं होगा। मैंने बताया कम्युनिकेशन का कोई साधन उस समय नहीं था, कोई एंड्रॉयड फ़ोन नहीं थे, अखबार के सिवा और दूरदर्शन के सिवा समाचार से कनेक्ट होने का कोई दूसरा साधन नहीं था। डकैती की सूचना जैसे ही अखबार में पब्लिक देखती थी, bank में टूट पड़ती थी। उसको ये लगता था कि हमारा जमा किया हुआ पैसा ही डकैत शायद ले गए हैं। कानून व्यवस्था की स्थिति उत्पन्न हो जाती थी। इसलिए इस अपराध को उस समय सबसे सनसनीखेज अपराध माना जाता था। मैं उसी कालखंड की बात कर रहा हूं जिसका बार बार जिक्र करता हूं। <clears throat> जो जिस थाना क्षेत्र में bank डकैती पड़ती थी, उस थाना क्षेत्र में कम से कम या उस जिले में जुआरियों के अड्डे बंद हो जाते थे। लोग जुआ खेलना बंद कर देते थे। बड़ी बड़ी फड़ जो लगती थी, जो धंधा होता था जुए का, वो एकदम बंद हो जाता था। क्योंकि ये ट्रेडिशन रहा कि जब bank डकैती पड़ी और पुलिस नाकामयाब हुई bank डकैतों या bank लुटेरों के आसपास तक पहुंचने में भी, तो उसके लिए वो मुखबिरों से तुरंत कहती थी, देखो बड़ा जुआ कहाँ हो रहा है। अगर मुखबिरों की सूचना सटीक बैठ गई, बड़े जुए के अड्डे पे पुलिस ने रेड की, चार छः दस लोग मिल गए और जुए की फड़ पे पचास साठ हज़ार पचास साठ हज़ार रुपये कैश मिल गए। जो हुलिया बताया गया, उस हुलिया के दो तीन चंगू मंगू जो जुआ खेलते मिले थे, वो bank डकैती के अभियुक्त हो जाएंगे और फड़ में जो पैसा मिला था वो उसमें बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट करके bank डकैती में लूटा हुआ, लूटी हुई रकम बता के दाखिल कर दिया जाएगा और वो सब जेल चले जाएंगे। <clears throat> ये कॉमन ट्रेंड था उस समय, जब bank डकैती के अभियुक्तों को नहीं पकड़ पाती थी पुलिस और दबाव बहुत ज़्यादा हो जाता था, अधिकारियों का भी, ऊपर से भी और पॉलिटिकल भी। कप्तान को जब ये लगता था कि हमारी कुर्सी जाने वाली है या हमको अब टारगेट किया जाएगा, एक के बजाय महीने में दो अगर bank डकैती हो गई तो आप समझ लीजिए जुआरी बंद हुए। <clears throat> वो आदमी चिल्लाता रहेगा कि साहब मैं जुए में पकड़ा गया हूं, मेरा बैंक के लूट से या बैंक की डकैती से कोई संबंध नहीं है। पुलिस फौरन कहेगी झूठ बोल रहा है और पब्लिक कहेगी कि सच हो सकता है, जुआरी है, जुए में सब हार गए, बैंक डकैती में पैसा लूटा और फिर से जुआ खेलने बैठ गए। ये कंफ्यूजन क्रिएट करके जो दबाव पुलिस पर होता था वो कम कर दिया जाता था। लगभग ये ट्रेंड पूरी पूरे प्रदेश में था और उस समय प्रदेश में बैंक डकैतियों की भरमार हो गई थी। मैं बता रहा हूँ कि कोई महीना ऐसा नहीं जाता था जब लखनऊ, जहाँ मेरी तैनाती थी, और उसके आसपास के ज़िलों में हरदोई, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, इवन कानपुर, इन सब में महीने में एक दो बैंक डकैतियाँ ज़रूर पड़ जाती थीं। आज की घटना, <clears throat> आज मैंने तीन बैंक डकैतियों की घटनाओं का जिक्र किया और जगदीशपुर जो sultanpur ज़िले में है उसकी घटना का डिटेल भी आपको बताया। मोडस ऑपरेंडी जो मैंने आपको बताई, कमोबेश वही मोडस ऑपरेंडी लगभग सभी बैंक डकैतियों में या बैंक रॉबरी में हुई है। चार या पाँच और मैक्सिमम छः बैंक लुटेरे बैंकों पे धावा बोल के, चैनल गेट को बंद करके, लोगों को किसी एक कमरे में बंद करके, कहीं-कहीं तो वे स्ट्रांग रूम में ही ग्राहकों को बंद कर देते थे, पैसा लेके चुपचाप वहाँ से निकल जाते थे। मेरे पास एक कटिंग और भी मिली अभी जब मैं उस ज़माने की या उस पीरियड की जब मैं लखनऊ में तैनात था, जिसमें एक दिन में प्रदेश में पांच बैंक डकैतियों का जिक्र है। बैंक डकैतियों का जिक्र किसी एपिसोड में करूंगा तो मैं उस दिन का भी जिक्र करूंगा और कहां-कहां ये डकैतियां पड़ी थीं इसका भी जिक्र करूंगा। पांच पांच डकैतियां बैंक की एक दिन में, वर्ष उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे की बात है। क्राइम अपने चरम पे था। मुख्य कारण उसका यह था कि बैंकों में सुरक्षा के उपाय नहीं थे, संसाधन नहीं थे। पुलिस के पास न तो तेज गति के वाहन थे, न पुलिस के पास कोई मॉडर्न इक्विपमेंट या गजट थे। राइफलें भी उस समय 303 की ही थीं पुलिस के पास। रिवॉल्वर और pistol arms Indian arms factory वाले ही थे। इसके अलावा कोई फायर पावर भी पुलिस के पास बहुत ज़्यादा नहीं थी। तो एक तो बैंकों के सुरक्षा उपाय नगण्य, <clears throat> दूसरा, पुलिस में संसाधनों का टोटा। और तीसरा, राजनीतिक इच्छा शक्ति बहुत ही लचर और कमज़ोर हुआ करती थी उस समय। आप इसका अंदाज़ा इससे लगाएं कि जगदीशपुर के जिस बैंक में ये डकैती पड़ी थी उसमें कोई आर्म्ड गार्ड नहीं था, सशस्त्र गार्ड कोई नहीं था। छिपी टैंक मेरठ वाली डकैती में तो आर्म्ड गार्ड था जिसको गोली मार दी गई और उसकी मृत्यु हो गई, लेकिन यहाँ कोई आर्म्ड गार्ड नहीं था। इंडस्ट्रियल एरिया का बैंक था, पैसे की आवक और पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत बड़ी मात्रा में हुआ करता था, लेकिन कोई आर्म्ड गार्ड नहीं था, कोई सीसीटीवी बैंक में नहीं था। आज की तारीख में 90 से पंचानवे फीसदी बैंक शहरों में तो 100 फीसदी और पास के कस्बों में या देहातों में भी काफ़ी बड़ी संख्या में सीसीटीवी, चाहे कम ही लगे हों लेकिन लगे ज़रूर होंगे। 2010 के बाद की bank डकैतियों की सीसीटीवी फुटेज आपको गूगल पे मिल जाएगी, बहुत ढेर सारी। बैंक में, इस बैंक में जगदीशपुर के कोई अलार्म सिस्टम नहीं था। <clears throat> अलार्म सिस्टम जनरली छिपा के या चोरी से बैंक मैनेजर या कैशियर के पास एक स्विच लगा दिया जाता है कि अगर उसको ज़रा सा खतरा दिखाई पड़े तो वो उसको दबा देगा। और वो बैंक अलार्म इस तरह का होता है क्योंकि साल में कम से कम दो बार उसकी, उसका डेमो भी करते हैं लोग, पुलिस को सूचना दे के कि साहब आज हम अलार्म को बजा के चेक करेंगे, तो उसकी, उसके जो उसकी आवाज़ है या जो उसकी तीव्र तीव्रता है उसको सुन के आसपास के जो बाज़ार के लोग हैं वो जान जाते हैं कि बैंक पर कोई आफत आई है, भीड़ इकट्ठा करते हैं और तब ऐसा होना संभव नहीं होता जो जगदीशपुर की घटना में हुआ था। लेकिन जगदीशपुर में कोई अलार्म सिस्टम उस समय नहीं था जिस समय ये डकैती पड़ी थी। बैंक में बैंक मैनेजर के सिवा कोई भी लैंडलाइन फ़ोन नहीं था। जो लुटेरा बैंक मैनेजर के कमरे में सबसे पहले घुसा था उसने पहला काम यही किया था कि लैंडलाइन फ़ोन का तार खींचकर उसे तोड़ दिया था, निकाल दिया था। उसके बाद कम्युनिकेशन का कोई साधन नहीं था, चोरी से या सामने से कोई किसी को बता नहीं सकता था। <clears throat> आप जानते हैं उस समय कोई मोबाइल फ़ोन होने का सवाल ही नहीं था। वर्ष छियानवे की बात है, प्रदेश में अट्ठानवे के बाद मोबाइल फ़ोन आए थे। जब ये घटनाएं बहुत ज़्यादा हो गईं तो शहरों में सीसीटीवी लगने लगे बड़े बैंकों में, खासकर बैंकों के बड़े, जहां सबसे ज़्यादा कलेक्शन होता था वहां सीसीटीवी लगाए जाने लगे।
सिक्योरिटी अलार्म भी वहाँ लगाए जाने लगे। जब एक आध केसेस में सिक्योरिटी अलार्म बच गया और इनको भागना पड़ा बैंक के लुटेरों को, तो उन्होंने कंसंट्रेट किया देहात के और कस्बों के बैंक पर, जहां पर सिक्योरिटी सिस्टम नहीं था। और ग्रामीण में जैसे पिपराइच की घटना मैंने आपको गोरखपुर की बताई, वो देहात का क्षेत्र है। जगदीशपुर भी sultanpur के देहात का क्षेत्र है, लेकिन छिपी टैंक मेरठ का वो घोर शहर में और बीच शहर का इलाका था। <clears throat> ज़्यादातर केसेस में bank डकैती में अगर वो चाबी नहीं मिलती उनको या चाबी नहीं देते लोग स्ट्रांग रूम की, तो कैश काउंटर का पैसा ही उनके लिए पर्याप्त होता था। चार पाँच लाख रुपए कैश काउंटर में मिल जाते थे, क्योंकि उस समय एटीएम नहीं थे। अगर किसी को हज़ार पाँच सौ रुपये भी लेना है तो उसे बैंक में लाइन लगानी पड़ती थी, टोकन मिलता था। इसलिए जो करंट काउंटर पे जो कैश रखते थे वो बड़ी संख्या में लोग रखते थे। उन्हें अंदाज़ था कि एक दिन में वो एक लाख रुपए उन्हें देने पड़ते हैं या दो कर देने पड़ते हैं या तीन देने पड़ते हैं। अगर सवेरे सवेरे कोई डिपॉजिट करने आ गया पाँच लाख रुपए तो उसको करंट काउंटर पे ही रखते हैं कि दिन भर में उन्हें देना भी है। एटीएम न होने की वजह से छोटे मोटे अमाउंट के निकालने वालों की भीड़ भी बहुत ज़्यादा होती थी और इसीलिए कैश काउंटर पे काफ़ी पैसा मौजूद रहता था। <clears throat> आज की तारीख में जो पैसा निकालने की प्रवृत्ति बैंक में जाके है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई है। लोग एटीएम पर लाइन लगाते हैं पैसा निकालने के लिए। बैंकों में अब सिर्फ फुटकर व्यापारी जो दिन भर का जो पैसा अपने पास दुकान पे या घर पे नहीं रखना चाहते, मुंशी या मुनीम के जरिए वो बैंक में जमा करते हैं। तो बैंक में अब जमा करने वालों की तादाद निकालने वालों की तादाद से बहुत ज़्यादा हो गई है, उनका रेशियो बहुत बढ़ गया है। ज़्यादा पैसा आता है उसको काउंटर पर रखने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि उनको पता है कि काउंटर से डिसबर्स करने के लिए या पैसा देने के लिए कम पैसे की आवश्यकता है। तो कैश जैसे ही आया उसको स्ट्रांग रूम में रख दिया जाता है। सिक्योरिटी की व्यवस्था भी अब बहुत चाक चौबंद हो गई है। अच्छे अलार्म सिस्टम लगाए गए हैं और सीसीटीवी हर तरह से चारों तरफ बैंकों में, छोटे बैंक या बड़े बैंक उनमें लगा दिया गया है। एटीएम न होने की वजह से ही बैंकों की भीड़ और कैश काउंटर पर ज़्यादा पैसा होना उस समय बैंकों में डकैती का मुख्य कारण था। <clears throat> अब ये एटीएम कब आए और ये भीड़ बैंकों से हटके एटीएम तक कैसे पहुंची, ये भी आपके लिए जानना ज़रूरी है। दुनिया का पहला एटीएम 27 जून उन्नीस सौ सड़सठ को नॉर्थ इंग्लैंड में एनफील्ड में लगाया गया और इस एटीएम को लगाने का श्रेय बार्कलेज बैंक को जाता है, जो आज भी है, जिसकी शाखाएं भारत में भी बहुत मौजूद हैं। एटीएम का आविष्कार ही स्कॉटलैंड के रहने वाले जॉन शेफर्ड बैरन ने इसको, इसका आविष्कार किया था, क्योंकि उस ज़माने में भी यूरोप में और अमेरिका में बहुत बड़ी संख्या में पैसा निकालने के लिए लोग बैंक में, क्योंकि पैसा बैंक से निकालना ये बैंक के लिए बहुत प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं है, लेकिन उनकी केयर करना और उसमें काफ़ी समय बैंकों का व्यतीत होता था। तो ये कहा गया कि बैंक निकालने, पैसा निकालने का एक सिस्टम अलग कर दिया जाए, ताकि जो हमारी बैंकिंग में जो हमें ज़्यादा ज़रूरत है पैसा जमा जमा करने की, उसके लिए उसको हम ज़्यादा फैसिलिटेट कर सकें। <clears throat> भारत में पहला ATM Hong Kong and Shanghai banking corporation, जिसको एचएसबीसी कहते हैं, आज भी हैं बहुत ढेर सारे बैंक, इन्होंने मुंबई में उन्नीस सौ सत्तासी में पहला एटीएम लगाया था। लेकिन ये सिर्फ अपने बैंक और उनकी शाखाओं के लिए था, जिनकी संख्या डेढ़ सौ या दो सौ रही होगी। लेकिन वो सक्सेसफुल रहा, लोग वहाँ भीड़ लगाने लगे, बैंकों से भीड़ आधे से भी कम हो गई, पैसा जिनको निकालना है वो एटीएम पर जाने लगे। अलग-अलग बैंकों ने ये प्रयोग किया, लेकिन ये प्रयोग फेल हो गया। 2003 में नेशनल फाइनेंशियल स्विच एनएफएस, इन्होंने एक सिस्टम डिवाइस किया सिंगल नेटवर्क का। 30-35 बैंकों ने नेशनल फाइनेंशियल स्विच में एक नेटवर्क पर सारे बैंकों को जोड़ा और फिर उनके एटीएम का ऑपरेशन शुरू हुआ। 2006 के बाद शहरों में वो 4 और 5 में एटीएम लगने शुरू हो गए। आपको शायद ये भ्रम हो कि जो नेशनलाइज बैंक थे, State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, शायद इन्होंने पहला एटीएम एस्टेब्लिश किया, लेकिन ऐसा नहीं है। एचएसबीसी ने सबसे पहला एटीएम एस्टेब्लिश किया हिंदुस्तान में। 2006 के बाद इनकी संख्या बढ़ने लगी धीरे धीरे शहरों में, और आज की तारीख में शहरों के अलावा सारे बड़े बाज़ारों में और कहीं-कहीं छोटे-छोटे कस्बों में भी आपको एटीएम मिल जाएंगे। <clears throat> इससे बैंकों पर भीड़, बैंकों का भार, काउंटर पे जो करंट काउंटर हुआ करते हैं उसमें कैश बहुत कम मात्रा में रखने की ज़रूरत होती है, और इसीलिए शायद रिस्क लेकर कम पैसा लूटने की हिम्मत अब नहीं रह गई है, और इसीलिए बैंक डकैतियाँ बहुत कम हो गई हैं। बंद तो नहीं हुई हैं, लेकिन जैसे एक एक दिन में मैंने बताया पाँच-पाँच बैंक डकैतियाँ प्रदेश में होती थीं।
तीन bank डकैतियों का आज ही मैंने जिक्र किया, ये अब बहुत कम हो गई हैं क्योंकि उसमें एटीएम का बहुत बड़ा योगदान भी रहा है। आज एक मैसेज मुझे डॉक्टर वीरेंद्र प्रताप यादव का मिला। श्री यादव असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ एंथ्रोपोलॉजी में, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा, महाराष्ट्र में। इन्होंने ये लिखा कि मैं पिछले चार पाँच महीने से किस्सा गोई के हर अंक को सुन रहा हूँ। और उन्होंने एक बात और लिखी कि हम सब के आदरणीय एक आईपीएस अधिकारी हैं श्री विभूति नारायण राय, बहुत ही साहित्यिक आदमी हैं और साहित्य के क्षेत्र में उनका बड़ा योगदान है। वो वाइस चांसलर भी रहे यूनिवर्सिटीज़ के। उनकी दो उपन्यास बहुत प्रसिद्ध हैं जो ज़मीनी हकीकत के बारे में लिखी गई हैं, एक शहर में कर्फ्यू और दूसरा हाशिमपुरा। श्री यादव ने ये लिखा है कि किस्सा गोई का कथानक, किस्सा गोई की जो स्क्रिप्ट है या जो मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ, वो पूजनीय श्री विभूति नारायण राय साहब के इन दोनों उपन्यासों के बराबर है या इनका कथानक ठीक वैसा ही है जैसे श्री विभूति नारायण राय ने आज का कर, शहर में कर्फ्यू और हाशिमपुरा में लिखा है। मैं उनका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि किस्सा गोई के कथानक को इतने बड़े राइटर या इतने बड़े साहित्यकार जो इत्तेफाक से एक बहुत ही सक्सेसफुल पुलिस ऑफिसर भी रहे हैं, दो भाई थे, एक हरियाणा काडर में, एक यूपी काडर में, और वो साहित्य की बड़ी संस्था चलाते हैं, साहित्यकारों में उनका बड़ा नाम है। उनके किसी उपन्यास को के बारे में ये कहा जाएगा कि आपका कथानक उससे मिलता जुलता है। मैं उनका हृदय से आभार करता हूँ और आभार ये भी कि वो बराबर सुनते रहते हैं और आभार ये भी कि उन्होंने बहुत अच्छी तरह से मुझे प्रेरित किया कि आप इसे कंटिन्यू रखें और जो ज़मीनी हकीकत आप बताते हैं crime से, सामाजिक संरचना से और जो समाज के लिए संदेश उसमें जाता है, और ख़ासकर उन्होंने कहा कि हिंदी साहित्य के शब्दों का जो प्रयोग किया जाता है आपके द्वारा वो बहुत अच्छा है। तो मैं फिर से आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने मेरी हौसला अफजाई की, उन्होंने मेरी हिम्मत बढ़ाई, उन्होंने मेरे काम को सराहा ताकि मैं और अच्छी तरह से आपके सामने इस तरह की घटनाओं को प्रस्तुत करता कर पाऊँ। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।